जाता था। उन्नीस सौ चौरानवे में 100 दिनों के भीतर रवांडा में 8 लाख लोगों का नरसंहार हो गया। इसलिए जब भी रेडियो रवांडा का नाम सुने सतर्क हो जाएं और गोदी मीडिया को ध्यान से देखिए कि ये रेडियो रवांडा की तरह लोगों को दंगाई तो नहीं बना रहा। याद रखिएगा, ये आपके ही बच्चों को दंगाई बनाना चाहता है जिनके डॉक्टर बनने का सपना आप देखते रहते हैं। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद ने इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय अदालत बिठाई। इस अदालत ने रेडियो रवांडा और इसके मालिक मालिक काबुगा को नरसंहार के कई मामलों में सजा सुनाई।